जैपुर के लिए जैपुर के लिए है अभी तो बजेट आएगा जुलाए में पूरा बजेट उसमें आप लोग देखेगा क्या क्या आता है अभी तो प्लेलर फिलम बाकी है तो आप सब को बजेट की बढ़ाई बहुत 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 दिया कुमारी हमारे हमारा जो आज ही काम हुआ है ये जैसा कि अभी मुझसे पहले सभी वक्ताओं ने आपको बता है कि अपना जो ये अपनी विसलपुर परियोजना है इसमें हमारे इस बार तो अभी अपने शायद दो टंकिया रह गई है लग छे टंकियों के तो शिलानियास हो चुका और वो दो टंकिया रह गई है उनका भी शिलानियास बहुत ज़दी होने वाला ये बहुत ही कुची की बात है क्योंकि मैं यहाँ पर जब आई थी तब ये बात बहुत ज़्यादा चुनाओं के समेवी आप लोगोंने मुझे कहा कि यहाँ पानी की भ्यंकर समस्या है और बहुत दुक्की बात है कि पात साल कॉंग्रिस का राज था लेकिन उन्होंने इन पात सालों में आपकी पानी की समस्या का कोई भी इन्होंने वो नी निकाला कोई भी हल नी निकाला और अभी भी आप लोग टैंकरों से पानी पी रहे बहुत दुक्की बाद है जैपूर जैसा शने और विद्यादन अगर तो ऐसे शेत्र है जिसके बारे में पानी की कमी हो कोई सोच भी नहीं सकता लेकिन यहां बहुत पानी की कमी है इसलिए मैं मंत्री जी से भी निवेधन करती हूँ कि आप यहां पर हमारे हर वार्ड में पानी की समस्या है तो उसका भी निदान आप जल से जल निकलवाए और यहां पीशेत्र की जनता को पानी बिलाने का काम आप करें हम सब जानते हैं कि ERCP जैसी महत्थवकांशी योजना को हमारी सरकार लेकिशा आये उसके लिए तो हम जितना भी मानने पढ़ान मंत्री जी, जर्शंत्य मंत्री जी और हमारे मुख्य मंत्री जी का और मंत्री जी का धनेवाद दे उतना कम हो क्योंकि इतना कम से कम 20 जिलों को पानी मिलेगा पीने का भी और सिचाय का भी जो कि एक सपना था जिन्दावोड तो ये इतना बड़ा काम हुआ है और भी बहुत बड़े-बड़े काम होंगे निश्यत रूप से जो सपना है मोदी जी का सपना है कि एक विक्सित भारत बनना चाहिए 2047 का वो विक्सित भारत भी बनेगा और उसके साथ साथ विक्सित राजिस्तान भी बनेगा क्योंकि इस डबल एंजिन डबल एंजिन देख लिया आपने कल और हम लोग उने बाते नहीं किये हम लोग नहीं हम लोग इन सब जो मैंने कल बाते रखी उन सब को आप देखेगा बहुत जल्दी हमारा अभी तो अचार सहिता लग जाएगी उससे पहले ही उन पे काम शुरू होता हैगा जो भी टेक्निकल काम है फाइले चलाने का काम है सब हो जाएगी जैसी अचार सहिता हटेगी उस समय सब कुछ हम लोग धरातल पे उतानने का काम देखेगी यह सब है और ऐसी कोई बात नहीं कही है जो हम लोग नहीं करें कॉंग्रेस नहीं बहुत सारे हम भी कर सकते थे हमारा भी तो चुनाओ क्या लोग सबह चुनाओ नहीं वो भी तो है लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं बोला ऐसा कुछ भी नहीं बोला कि हम जो पूरा नहीं कर से या कोई भी जूटी घोशना या कोई भी ऐसी बात कि फ्री में ये दे देंगे वो देदेंगे karışटा सवाभिमानी जनता अधिकार से मांगते friends, सौनकर्वित्थ के आप लोगों को बिलकुल भी स्थरोंगी इनके कारयकर्ता को और निद्द्दाओं को आपको भिशनेश नहीं देना जाएगे इन्होंने सिर्फ zulूटा है लूटा है आज आप लोगों की सरफर सत्तर हजार आठ सो रूपे का कर्जबार है आप जानते हैं ना इस बात को आप सब लोगों के उपपर हम सब के उपपर ये सत्तर हजार किसने बनाया कॉंग्रेस ने बनाया इससे पहले हमारी सरकार्थी सत्रा अठारा में उस समय इसका आधा दो इन पांच सालों में इन्होंने इसको डबल कर दो क्यों पुरी की रेवडियां बनाया पुरी की रेवडियां खुद की जेव से नहीं दे रहे हैं ये आपकी जेव से दे रहे हैं इस जेव से निकालकर इस जेव में दावें और आप ही की जेव हैं दोनों तो आप इनकी बातों में ना हैं एक मोधी सरकार को अब हमको दुबारा लाना है केंद्र में लाने का काम राजिस्थान में तो आप लेके आगे लेकिन अब हमारा महत्वपून चुनाव सर्पर है उसमें मैं जानती हूँ कि पूरा शेत्र मोदी जी के पूरी गैरेंटी के उपर विश्वास करता है और दुबारा से इस विश्वास पे आप भरोसा करेंगे और फुल वोटिंग करेंगे आप लोगों के बीच आने का आप मैं आती रहूंगी बीच में क्योंकि बजट की तैयारी थी तो सब लोग व्यस्ते विशेश करमें लेकिन अब आप लोगों के बीच तो घर पे ही है तो आते रहती हूँ मैं तो शादियों बैसे वाड नमबर एक में तो बोद हो ही गया और आप देखिए सबसे पिछड़ा यही शेथ है ने तो मैं आराम से आके विद्यादय नगर में आके चक्कर काट के जा सकती हूँ वो काम नहीं करना जहां पर सबसे ज़्यादा पिछड़ा परपन है वहीं पर पहले आदा और हमारी सरकार भी उसी पर काम देखिए तो आप सबका आभार करती हूँ सभी कारेकरताओं का सब जन प्रतमिभियों का हमारे मंत्री जी का कि आपने अच्छा कारिक्रम किया और स सब को बहुत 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 बढ़ाई कि अब पानी हमारे घर तक आने वाला है बहुत बहुत आभार जैजै श्रीना